बनारस के हॉकी खिलाड़ी ललित उपाध्याय का चयन टोक्यो में होने वाले ओलंपिक गेम्स के लिए हुआ है, जिसके बाद बनारस में 24 सालों बाद कोई हॉकी खिलाड़ी एक बार फिर से ओलंपिक में बनारस का प्रतिनिधित्व करने जा रहा है। वाराणसी से मोहम्मद शाहिद, विवेक सिंह और उसके बाद उनके भाई राहुल सिंह ने ओलंपिक में हॉकी का प्रतिनिधित्व किया था भारत की तरफ से, और अब वाराणसी के ललित इस कारनामे को करने जा रहे हैं। परिवार में बेहद खुशी का माहौल है क्योंकि ललित पहले ही दो बार विश्व कप खेल चुके हैं, एशियन गेम खेल चुके हैं और तमाम बड़े मैचेस खेल चुके हैं। 120 से ज़्यादा मैच ललित ने खेले हैं हॉकी में भारत की तरफ से, और अब सिर्फ एक ओलंपिक बचा था जिसे लेकर वह जी तोड़ मेहनत कर रहे थे। ललित अभी फ़िलहाल बेंगलोर में हैं और ट्रेनिंग अपना कंप्लीट कर रहे हैं और अपने आप को मजबूती से आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन परिवार के लोग हमारे साथ हैं। ललित के पिताजी हैं।
शुरू से ही बहुत लेबोरियस टाइप के बच्चे थे हमारे हमारे दोनों बच्चे, और जो है बहुत अच्छा हॉकी वगैरह खेलते थे। बड़े लोग अपना इलाहाबाद में नौकरी करने लगे और ये अपना आगे बढ़ते चले गए और हमारे परिवार को आगे बढ़ाने में ललित का बहुत बड़ा हाथ है। ललित सब कुछ खेले हैं, एशियन गेम खेले हैं, एशिया कप खेले हैं, विश्व कप खेले, चैम्पियंस ट्रॉफी खेले और बहुत कुछ कॉमनवेल्थ गेम खेले। सिर्फ यही एक गेम बच गया था। और
बहुत खुशी है, बहुत खुशी है।
एक एक माँ का, हर माँ का सपना होता है कि उसका बेटा पढ़ लिख कर होनहार बने, और ललित ने खेल कर आपका नाम ऊंचा किया है। क्या कहना चाहेंगे?
बहुत खुशी है भैया, बहुत ज़्यादा ही खुशी है। बस अच्छे से खेल के आए और जीत के आए, यही बहुत खुशी है। बहुत संघर्ष से आगे बढ़ा है।
घर में क्या कभी पारिवारिक माहौल था खेल कूद का इस तरह का?
नहीं, हमारे घर में कोई नहीं था, कोई पूरे गांव में कोई नहीं खेलता था। बस बच्चे देखा दो ठो देखे खेलने के लिए और फिर बोले जाएंगे हम लोग, बोले जाओ। हमारे पास पैसे भी नहीं थे कि हम हॉकी खरीद कर दें या जूता, कुछ भी नहीं। उस समय तो हम मांग मांग के ही अपने बच्चों को खिलाएं, लेकिन आज बाबा भोलेनाथ और हनुमान जी की दया से सब ठीक है।
भगत जी, आप बताएं, जैसा कि उस दौर में पैसों की किल्लत थी, उस दौर का दौर याद आता है तो कितना इस बात की तकलीफ रहती है?
बहुत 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 ज़्यादा सोच के भी रूह कांपती है भैया, उस दौर के बारे में सोचते हैं तो।
कितना कठिन था बाबूजी ललित को इस इस, इस लेवल पे लाना?
बहुत ज़्यादा। ये समझ लीजिए कि इन लोगों को आगे बढ़ाने में परमानंद मिश्रा का, जो इनके हॉकी के कोच थे उदय प्रताप कॉलेज में, उनका बहुत बड़ा हाथ है। सब कुछ उन्होंने किया। हमारे तरफ से बस आशीर्वाद रहा। हाँ,
निश्चित है कि माँ बाप के आशीर्वाद के बिना ही कुछ संभव नहीं है। और Lalit को माँ बाप का आशीर्वाद शुरू से मिला, कभी रोक टोक नहीं हुई, जिसकी वजह से आज ललित इस मुकाम पर हैं और अब ओलंपिक जैसे बड़े टूर्नामेंट में भारत का प्रतिनिधित्व हॉकी में करने जा रहे हैं और बनारस को उनसे बहुत सी उम्मीदें हैं, क्योंकि 24 साल बाद कहीं ना कहीं से बनारस में भी एक सूखा टूटने वाला है और जो ओलंपिक को लेकर जो बनारस के लोगों की उम्मीद हॉकी में है वह शायद ललित पूरी कर सकेंगे। वाराणसी से कैमरामैन मनोज के साथ मैं गोपाल मिश्र, ETV Bharat.